नर्सिवपुर में राश्च्वे स्वायम सिवग संग द्वारा वार्शिक पत्संचलन का आयोजिन किया गया जिसमें जिले भर के स्वायम सिवग पत्संचलन का हिस्सा बन कर शहर का भ्रमन किया और शिवाजी मैदान में कत्रित हुए जहांपन नर्सें गरजुना के नाम प सिवक संग ऐसे कारिक्रम को आयूजित करता है तो राश्टी एकता कि भाव को लेकर नर्सिंग भुजले में पत्संचलान कायूजन किया वही सब किस तरह का आयूजन नहीं है पुजले में राश्टे स्वयम सिवक संग नर्सिंग पुर द्वारा जन जागरती और एक समरस्ता का वातवरण रहे सवहार्द का वातवरण रहे इस हेतू प्रते एक वर्स तरह के आयूजन किया जाते हैं और आज जो विहंगम द्रश्य यहां हम देख रहे हैं यह मैं तो समझता हूं हमारे लिए राश्टे स्वयम सिवक संग एक संग्ठन नहीं यह भारत वासियों के लिए गौरों का विशह हुई है संग्ठन की सक्ति बढ़ती रहे है इसको मजबूती मिलती रहे है इसके लिए संचलन किया जा रहा है सदेव से इस हिंदुस्तान में हमारी भारती संसक्रती को संरख्षित करने के लिए और इस विचार को नकेवल हिंदुस्तान सारी दुनिया में इस्थाफित करने के लिए समाज के विभिन्द मरगों में राश्ट्री सभ्मसिवक संग अपना निर्मान का कारिय है। अच्छे ब्यक्तियों का दिर्मार ये संग का उद्देशे हैं और सकल हिंदू समाज को संगठित करना ये राश्टीषम से उश्चु का लखशे और भरस में अपनी परंपरानुसार संगठन को समाज के सामने भी पृस्तुत करने के लिए बल देने के लिए इस संगठन को जिबूति मेलती है तकल समाज का और योगदान वरता है इसके लिए ये पत्थव संचलन का हमारे यहां बहुत प्रारंब से संग के अपने जन्यमकाल से यह परामपरा है उसी पराम परा के अंतरगत आज हमारे नृसिंग मैं यह संग का पस संचलन का खारिकम निर्दारी तोर पर जो हजारों को संग्य देख रहे हैं इसको संग्य का उद्देश है कि संग्ठन को सकती मिले सकल समाज का विकास हो इसी उद्देश से संचलन किया जा रहा है